हेले रुबन तो बैंक निफ्टी के अंदर में गैप डाउन देखने हों मिल सकता है अगर हम चार्ट के अंदर देखी बहुत अच्छा में सेलिंग देखने हों मिला तो यहां पर जो सेलिंग हुआ उसको हम इस प्रकार देखेंगे मार्किट ने रीट्रेस्मेंट भी किया है लेकिन एक प्रोड़ोर्म और आचुक है कि मार्किट के अंदर यतना बड़ा नाम होने लेंगे बाद अगर गैप डॉन होता है तोर काम नहीं करते हो अगर बाइर काम नहीं करेंगे तो मार्किट के अंदर क्हों सकते है चोटे मुटे रेट्रेसमेंट बगर भी देखने का प्लान रख सकते हैं उसी की अकोर्टी मैंने ये रेजिस्टेंस वगरा लगा रख है चोटे गैप में तो सैलिंग का प्लान रखें को लोजी प्रैज के नीचे काम करें अगर ब्रेक आउट वगरा हो जाता है तो कंफरम कहना तुम उसकी लिए लेकिन आ कहीं ना कहीं सैलिंग का प्लान रख सकते हैं क्योंकि रेजिस्टेंस वगरा की उपर काम करें फिर यहां पर जो सैलिंग बैठे हों यहां पर जो सैलिंग कर चुका है इनका कॉन्फिडेंस काफी ज्यादा लोग हो जा है मार्किट ब्रेकाउट बगर कर सकते हैं फिर हम 22,000 के ब्रेकाउट के लिए बाइंग का प्लान हम रख सकते हैं 2920, 2770 के आसपास रजिस्टेंस एवलिबल है 2590, 2480 के आसपास मार्केट ने दो सपोर्ट बना रहे हैं फरदर आप मोमेंटम को देखर डिसेजन बना सकते हूँ गैप डौन केस में अगर कोई पोजिटिव मोमेंटम आ रहे है तो आपी रेक्शन टाइम सेलिंग करने के लिए थोड़ा सा कम रखना है धन्यवाद झाल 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 झाल